Hello friends, I am advocate Gaurav Shukla और आप देख रहे हैं मेरा चैनल Kanoon aur Aap. जैसा कि आपको पता है कि हम cheque bounce case series की कंप्लेंट्स जो हैं उनको डील कर रहे हैं, उस पर मैं वीडियोस बना रहा हूं। अभी तक मैं पांच वीडियोस बना चुका हूं, ये मेरा छठा वीडियो है। ये सारे वीडियोस आप ऊपर आई लिंक को क्लिक कर सकते हैं। सारे वीडियोस आपको मेरी प्लेलिस्ट में चेक बाउंस केस सीरीज़ में मिल जाएंगे, आप उन्हें देखकर सारी जानकारी ले सकते हैं। आज आ, मैं आगे बढ़ता हूं। जब हमने कोर्ट में समनिंग करा ली है, ऑपोजिट पार्टी अब अपीयर हो गई है। अब ऑपोजिट पार्टी अपीयर होके सबसे पहले फ्रेंड्स आगे की प्रोसीडिंग हमें डिस्कस करनी है। मैं एक एक स्टेप लेके चलता हूं अंत तक कि अब क्या होगा। अब ऑपोजिट पार्टी आज अपीयर हुई। अब अपीयर होने के साथ ही सबसे पहला जो उन्हें काम करना है वो ये करना है कि कोर्ट से बेल लेनी है। 138 NI act का जो ऑफेंस होता है वो बेलेबल ऑफेंस होता है। तो कोर्ट ये जो अक्यूज्ड है जब अपीयर होता है तो कोर्ट इस बगैर ऑपोजिट पार्टी के बेल लिए कोई भी प्रोसीडिंग आगे नहीं बढ़ाती है। जिस भी दिन वो पहली बार अपीयर होंगे उन्हें ये जमानतदार दाखिल करना पड़ेगा। कोर्ट जो श्योरिटी का अमाउंट है वो डिसाइड करती है और उस श्योरिटी के अमाउंट का जमानतदार अपने बेल बॉन्ड के साथ ऑपोजिट पार्टी को लगाकर बेल लेनी पड़ेगी कोर्ट से। उसके बाद आगे की प्रोसीडिंग शुरू होगी। पहला पॉइंट हो गया कि ऑपोजिट पार्टी को बेल सीक करनी पड़ेगी। सेकंड, जब बेल ले लेगी ऑपोजिट पार्टी तो अब यहां पर मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि जो कंप्लेनेंट हैं जिन्होंने मुकदमा फाइल किया है, मतलब कि हम हम अगर हमारे पास फाइनेंसेस की प्रॉब्लम हो रही है तो हम 143 एक Negotiable Instrument Act की एप्लीकेशन लगाएंगे, कोर्ट से रिक्वेस्ट करेंगे कि हमें 20% तक का इंटरिम कॉम्पनसेशन हमारे चेक अमाउंट का दिला दिया जाए, जिससे कि हम केस लड़ पाएँ आसानी से। इस स्टेज के बाद जब कोर्ट इस पर ऑर्डर कर देगी, या तो एक्सेप्ट करेगी या रिजेक्ट करेगी, उसके बाद जो स्टेज आती है वो आती है सेक्शन 251 के स्टेटमेंट की। अब सेक्शन 251 में क्या होता है, जब अक्यूज्ड अपीयर होता है तो अक्यूज्ड के पास दो रास्ते होते हैं। जो विपक्षी है आपका उसके पास दो रास्ते होते हैं, या तो वो मुकदमा आपसे लड़ेगा या फिर वो ये एक्सेप्ट कर लेगा कि नहीं नहीं, चेक जो हमने दिया था वो गलती से पैसा हमारे अकाउंट में नहीं रह पाया था, हम पैसा देने को तैयार हैं और इस केस में हमसे पैसा जमा करा लिया जाए और ये केस ख़त्म कर दिया जाए।
अगर दूसरा ऑप्शन ऑपोजिट पार्टी चुनती है तो वो कोर्ट से रिक्वेस्ट करेगा कि हमें इतना टाइम दे दें, हम इतना पैसा जमा कर देंगे और वो केस ख़त्म हो जाएगा। अगर ऑपोजिट पार्टी पहला ऑप्शन लेती है इस केस को लड़ने का, मतलब वो कोर्ट से कहती है कि नहीं नहीं ये चेक तो फर्जी था, कंप्लेनेंट ने गलत मुकदमा हमारे ऊपर फाइल किया है, ये केस तो हमारे ऊपर बन ही नहीं रहा है। अगर वो लड़ने की, इस केस को कंटेस्ट करने की आ, कोशिश करते हैं, तब that means he pleads not guilty. तब कोर्ट उनको, जो ऑपोजिट पार्टी है, अपीयर होने के बाद उनको उनके ऊपर जो आरोप लगाए हैं उनसे अवगत कराएगी और उनसे 251 का स्टेटमेंट लेगी, जिसमें या अब अगर वो लड़ने की कोशिश कर रहे हैं तो वो डिनाई ही करेंगे सारे के सारे पॉइंट्स। इसके बाद जब उन्होंने प्लीड कर लिया है कि no we are not guilty, we are ready to fight, इसके बाद कोर्ट ऑपोजिट पार्टी को यह मौका देती है कि वो कंप्लेनेंट से, जो कंप्लेनेंट ने अपना एफिडेविट फाइल किया है, अपना बयान फाइल किया है और जो मुकदमा फाइल किया है, उनके बेसिस पर उससे क्रॉस एग्जामिनेशन करें। मतलब जो ऑपोजिट पार्टी के वकील होंगे वो कंप्लेनेंट से, वादी से, वादी मुकदमा से जो भी उन्होंने एफिडेविट फाइल किया है बयान के रूप में, उसके आधार पर उससे सवाल जवाब करेंगे। ये कोशिश करेंगे ऑपोजिट पार्टी के वकील कि जो भी कंप्लेन हमने फाइल करी है उसे झूठा साबित करें। अब वो क्रॉस में क्या क्या पूछते हैं, कैसे कैसे क्रॉस होता है, क्या क्या जवाब देना है, क्या क्या जवाब नहीं देना है, इस पर मैं एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा because it's a vast topic. सैकड़ों तरह के क्वेश्चंस होते हैं, सैकड़ों तरह के जवाब होते हैं। जब कंप्लेनेंट का क्रॉस पूरा हो जाता है, क्रॉस एग्जामिनेशन पूरा हो जाता है, उसके बाद कोर्ट ऑपोजिट पार्टी को जो अक्यूज्ड हैं उनसे 313 का बयान लेती है। यहां ये बताता चलूं फ्रेंड्स, बहुत सारे लोगों के मन में ये मिथ है कि 313 का बयान जो होता है वो ऑन ओथ होता है। बिल्कुल नहीं, 313 का बयान ऑन ओथ नहीं होता है, कोई शपथ पत्र कोर्ट में दाखिल नहीं किया जाता है। कोर्ट कुछ सेट ऑफ क्वेश्चंस बनाती है और वो set of questions opposite party को, अक्यूज्ड को बताती है। अक्यूज या तो एक्सेप्ट करता है या डिनाई करता है। ये 313 का बयान। 313 के बयान के बाद कोर्ट ऑपोजिट पार्टी को, अक्यूज्ड को एक मौका देती है, अगर वो गिल्टी प्रूफ नहीं अपने आप को एक्सेप्ट कर रहा है, कि वो अपने फेवर का कोई एविडेंस कोर्ट में लगाए। अब ये अक्यूज्ड के ऊपर है कि वो अपने फेवर के कोई एविडेंस कोर्ट में लगाना चाहते हैं या नहीं, क्योंकि इसके कई पहलू हैं फ्रेंड्स। जब ऑपोजिट पार्टी अपना कोई डिफेंस लगाता है, कुछ एविडेंस लगाता है, तो वो कंप्लेनेंट के वकील को एक मौका दे रहा होता है ऑपोजिट पार्टी से क्रॉस एग्जामिनेशन करने का।
और कई बार वहाँ बहुत सारी ऐसी बातें अक्यूज्ड से कहलवा ले जाते हैं कंप्लेनेंट के वकील, जिससे उन पर आरोप तय हो जाता है। इसलिए ये ट्रिकी सिचुएशन होती है। मुकदमे के हिसाब से वकील, जो अच्छे वकील होते हैं, वो डिसाइड करते हैं कि एविडेंस फाइल करना है हमें ऑपोजिट पार्टी अक्यूज्ड की तरफ से या नहीं। इसके कई पहलू हैं। ये जो वकील होगा आपका वो डिसाइड करेगा कि किस तरीके से आगे प्रोसीड करना है। पर चूंकि स्टेज थी इसलिए मैंने बता दिया। अब जब आप एविडेंस फाइल कर देते हैं अक्यूज्ड की तरफ से, उसके बाद कंप्लेनेंट के जो काउंसिल हैं, कोर्ट उन्हें अपॉर्चुनिटी देती है जो भी एविडेंस फाइल किया गया है अक्यूज्ड द्वारा उस पर क्रॉस एग्जामिनेशन करने का। वो क्रॉस एग्जामिनेशन में कौन-कौन से सवाल होते हैं, किस तरह के क्वेश्चंस होते हैं, क्या जवाब देना चाहिए, क्या जवाब नहीं देना चाहिए, इस पर भी मैं एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा because it's a vast topic, बहुत टाइम ले लेगा। अब जब क्रॉस पूरा हो गया अक्यूज्ड का, उसके बाद कोर्ट ये एक्सपेक्ट करती है दोनों ही वकीलों द्वारा कि अब वो फाइनल आर्ग्यूमेंट कोर्ट में प्रेजेंट करेंगे। जो कंप्लेनेंट है वो ऑपोजिट पार्टी को सजा दिलाने के लिए, और जो अक्यूज्ड के वकील हैं वो ऑपोजिट पार्टी को मुकदमे से बरी कराने के लिए। दोनों ही अपना अपना आर्ग्यूमेंट करेंगे। जब दोनों का आर्ग्यूमेंट कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद कोर्ट या तो वैसे ऐसा नॉर्मली होता नहीं है कि ओपन कोर्ट में ही उसी समय ऑर्डर सुना दें, क्योंकि कोर्ट को भी मुकदमे के सारे documents, cross examination, chief examination का एफिडेविट और जो एविडेंस आया है उसको पढ़ने का टाइम चाहिए होता है। तो कोर्ट एक डेट फिक्स कर देगी जिस पर वो फाइनल अपना जजमेंट सुनाएगी। अब इस जजमेंट में या तो अक्यूज्ड को या तो बरी हो जाएगा या फिर उसे सज़ा मिलेगी। सज़ा मैं पहले भी बता चुका हूँ, मैं फिर से बता दूं, 138 NI act के केस में अगर अक्यूज्ड सज़ा का पात्र माना जाता है तो उसे 2 साल तक की सज़ा होती है और या तो फाइन होता है, दोनों हो सकते हैं, सज़ा और फाइन दोनों। और फाइन का जो एक्सटेंट है वो कई केसेस ऐसे सुप्रीम कोर्ट में हुए हैं जहां जो चेक अमाउंट है after considering the compensation and the damages the complainant has occurred, मतलब कंप्लेनेंट का जो मुकदमा लड़ने में नुकसान अभी तक हुआ है, जो डैमेज हुआ है और जो कॉम्पनसेशन कोर्ट कंसिडर करती है, सुप्रीम कोर्ट ने चेक का डबल अमाउंट तक भी कंप्लेनेंट को एज अ फाइन दिलवाया है। तो ये सारी प्रोसीडिंग्स होती हैं चेक बाउंसिंग के केस में। आई होप सारे कंफ्यूजन्स क्लियर हो गए होंगे। अगर कोई भी कंफ्यूजन या कोई भी ऐसा क्वेश्चन है जो आप मुझसे पूछना चाहते हैं, प्लीज़ मुझसे कमेंट में पूछें, मैं उसका जवाब ज़रूर दूंगा। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को लाइक नहीं किया है, शेयर नहीं किया है, तो please like and share my channel, my videos, subscribe my channel और जो बेल आइकन बटन है उसको प्लीज़ क्लिक कर दें, जिससे कि सारे नोटिफिकेशंस मेरे वीडियोस के आपके पास सबसे पहले तक पहुंच जाएं। Now I'll take your leave. Yours legally, Advocate Gaurav Shukla.